Chintaman Rao versus State of Madhya Pradesh. 8 नवंबर 1950 को सुप्रीम कोर्ट की Constitution बेंच ने इस मामले में अपना डिसीजन दिया था। मामला बड़ा महत्वपूर्ण था। मामला था अनुच्छेद 19 में जो स्वतंत्रताएं हर नागरिक को मिली हुई है, उसमें जो आर्टिकल 19(1)(g में freedom to carry any business, profession, trade से संबंधित है, और जो अनुच्छेद 19(6 है उसमें उस पर रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। तो ये केस जो था इसमें 19(1)(g के वायलेशन की बात थी। जो मध्य प्रदेश राज्य था उस समय, उसमें एक कानून था और उसमें ये 1948 का, का कानून कहिए, इसमें था कि कुछ गांवों में, मध्य प्रदेश के उस क्षेत्र के कुछ गांवों में ऐसा था कि बीड़ी का बनाने का काम होता था। बीड़ी मैन्युफैक्चरर जो है बीड़ी बनाते थे, बनवाते थे किसानों से और उनके घरों में बीड़ी बनाई जाती थी। अब इसमें इस कानून में ये था कि जो पर्टिकुलर सीजन में, जो खेतीबाड़ी का सीजन है, उस सीजन में डीसी चाहे तो उस क्षेत्र के कुछ गांवों पे और एक सीजन जो एग्रीकल्चरल सीजन वो डिक्लेयर करेगा, उस दौरान उस घर में या उन, उन गांवों में कोई भी व्यक्ति जो है बीड़ी नहीं बनाएगा। ये एक तरह से उनका जो फ्रीडम था, यानी कि जो गांव वालों का या जो बीड़ी मैन्युफैक्चरर थे उनका भी, कि to carry their business, trade, profession, उसका वायलेशन एक तरह से सीधा सीधा था। सरकार की तरफ से ये कहा गया कि ये इसलिए किया गया है ताकि उस, उस पर्टिकुलर सीजन में जब खेती बाड़ी का सीजन होता है उस समय एग्रीकल्चर जो लेबर है वो मिलती नहीं है, इसलिए ये कानून बनाया गया था ताकि उस पर्टिकुलर समय में जो भी सीजन डिक्लेयर किया जाए, जो डीसी डिक्लेयर करेगा, उस दौरान जो है लोग बीड़ी बनाने के काम में ना लग के खेतों में मजदूरी का काम करें। इसी को इस केस में, Chintaman Rao के केस में, Chintaman Rao vs State of Madhya Pradesh के केस में चैलेंज किया गया था। आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में देखा कि जो डीसी के पास जो पावर है, यानी कि जो एग्रीकल्चरल सीजन में ये करने की कि पर्टिकुलर सीजन ये समय है और इस समय इन इन गांव के लोग जो है बीड़ी नहीं बनाएंगे, तो वो जो ऑर्डर है वो आर्टिकल 19 क्लोज 6 के रीजनेबलनेस में आता है कि नहीं, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में आता है कि नहीं। पिटिशनर का ये कहना था कि ये अनरीजनेबल है, ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है और ये पिटिशनर के फंडामेंटल राइट का वायलेशन है। दूसरी तरफ स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश की तरफ से ये कहा गया कि जो स्टेट है, राज्य है, वही जज कर सकता है कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्या है और राज्य ने अपनी पावर का इस्तेमाल करते हुए ये ऑर्डर पास किया है, जो कानून बनाया गया है, ये रीजनेबलनेस के हिसाब से ही बनाया गया है ताकि जो खेती बाड़ी है वो उस समय हो सके और उस पर्टिकुलर सेशन में या जो भी जितने दिनों का वो सीजन माना जाए उसमें वो बीड़ी ना बनाए। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो रीजनेबलनेस की बात होती है वो हर टेस्ट पर, हर इंडिविजुअल जो मैटर होता है उस पर डिपेंड करता है और वो रीजनेबलनेस उस पर्टिकुलर एक्शन की है कि नहीं है वो केवल सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा, यानी कि कोर्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट डिसाइड करेगा। और इसमें ये कहा गया कि जो बीड़ी मजदूर, जो बीड़ी बनाने वाले लोग थे उन पर्टिकुलर गांव में, वो उन उनको जो ऑर्डर देख करके और केवल एग्रीकल्चर लेबर के रूप में पर्टिकुलर सीजन में यूज किया जाए, ये एक तरह से अनरीजनेबल है और रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में नहीं माना जा सकता। ये वॉइड है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है। तो Chintaman Rao versus State of Madhya Pradesh का ये महत्वपूर्ण केस है। 1950 का ये केस है। उन्नीस सौ इक्यावन में एआईआर में ये रिपोर्ट हुआ था। नमस्कार, धन्यवाद।